आप सबको मेरा नमस्ते ये सेशन में मैं आपको मैंगनेशियम की बारे में बताने वाली हूँ ये मेरा बहुत ही मह плох शुट करते हैं मेरा ओसंद वि आप मेंगनेशियम की अवर्याक्न की बारे में आप हमीशा हम लोग विल वह कहते हैंciones के पारे में बाहुत ही महार्य कोई प्रकारणों इसके बात क्रीक्त करता हैलेकि मेंगनेशियम की मैं परहुत है बहुत ही महात्वा पुर्णा है तो वो हमारे खाने में होना बहुत ही जरूरी है सिर्व हमारे खाने में नहीं बच्चों के खाने में और especially pregnant mothers के खाने में तो यह magnesium का क्या काम है तो magnesium है क्योंकि वह प्रकार 2 है वो बच्चों के विकास के लिए तेक और सुभरिव है और यह जवर्व मंगनेशुम है हमारा यंत्र चलाता है कूरा ममित्वर जो सुभिवये ज़ो, ieंकरा शूर्थ मां मनोछ ज्युकर चलाता जरूरा है अगर मैगनेशियम नहीं हुआ तो क्या होगा तो आपको तो मालूम ही है कि कभी-कभी हम लोग को रात को क्रैम साते हैं रात में मतलब मैसे जो हमारी मास पेशी है थोड़ी ऐसे कड़क हो जाती है और हमें इतनी दर्द होती है बहुत टाइम हमें हैडेक होता है सिर में है वो फास्ट ऐसे फटाफट फास्ट चलती है उसको हम लोग अरित्मिया बोलते हैं बहुत सारे अधर कभी-कभी किसी को ब्लाड प्रेशर होता है किसी को डाइबिटी होता है तो यह जो मैगनेशियम है यह इसमें सब में बहुत काम आएगा तो अगर आप मतलब करें जो तो आपको यह सारे बहुत सारे यह से तोड़े थोड़े कंपो जाएग घिन अस्पेसियली यह आपके जो मानन करें को मिल्कुल्त करेंज और घ्राट होutenे थो दर्थ होना बहुत में करें आपको नया दुस्यों कि पहलों हो हो दूब हो यह हम लोगा ही ञ hell up को मै जैसे हम लोग ने magnesium वाला खाना उनको दिया तो उनका जो headache था जो सिर्दर था वो बहुत कम हो गया तो आपको उसमें भी बहुत ज्यान देना है कौन से कौन से खाने में magnesium है तो सबसे जादा तो आपको जो vegetarian खाना है उसमें आपको magnesium बहुत भरवर के मिलेगा एक तो आपके है जो दाने है बीज है जो पुलते है अपके कठोल है अंकुरित कठोल है उसमें भी आपको magnesium मिलेगा थोड़ा दूद में भी होता है लेकिन ध्यान में रहे कि हम लोग को शक्कर यार गूड ज्यादा इस्तमाल नहीं करना है उससे diabetes और blood pressure होने के chances बहुत ज्या इतना magnesium नहीं मिलता है तो आपको आपके non-wage जबिभी डिश बनाए तो आपको यह प्रदार्थ जिसमें ज्यादा magnesium है वह आपको उसमें इस्तमाल करना पड़ेगा तो यह जो मैं आपको भी तीन टुटॉरल दिखाने वाली हूँ एक तो है magnesium का महत्वर उसका महत्वर क्या है बॉलिए में दिखना है देखना एक तेखना है आपको अधूसरा एक टुटॉल है वह मैंगनेशियम जो वेजिसरीजरी रसीपीजा है, मैंटियम से भरपूर तो उसका दूसरा है तूसरा टुटॉल है के magnesium से भरपूर, non-wage रसीपीज. तो वह कैसे क्या-क्या है इस्त पोकन टुटॉरियल में आपका स्वागत है इस टुटॉरियल में हम सीखेंगे ज़रूरी पोशक तत्वों के रूप में खनिच पदार हमारे खानों में मैगनीशियम की एहमियत इसकी कमी के कारण और उनके लक्षन मैगनीशियम से भरपूर खाने और उम्र के हिसाब से लोगों को इसकी ज़रूरत पहले समझेंगे कि खाने में खनिच पदार्थ क्यों ज़रूरी है खनिच पदार्थ ज़रूरी पोशक तत्व होते हैं अच्छी सेहत के लिए खनिच पदार्थ थोड़ी मात्रा में चाहिए होते हैं हमारा शरीर इन पदार्थों को खुद नहीं बनाता इसलिए इन्हे खाने में से लेना पड़ता है खनिच पदार्थ खून के ज़मने के लिए ज़रूरी होते हैं खून में शुगर और रक्त चाप को भी बनाए रखने में वे मदद करते हैं हीमोगलोबिन और पुद्धी के विकास में भी मदद करते हैं। खनिच पदार्थ रोग प्रतिरोधक शक्ती के लिए और थाइरोइड हार्मोन को बनाने में भी ज़रूरी होते हैं। मैगनिश्यम शरीर के लिए एक ज़रूरी खनिच पदार्थ है। ये मास पेश्यों को आराम देता है। केंद्रिय तंत्रिका से संदेश भेजने और लेने में मदद करता है। तंदरुस्थ हडियों और दांतों के लिए भी ये ज़रूरी है। उर्जा के लिए भी मैगनिश्यम ज़रूरी है। और DNA के निर्मान के लिए भी चलिए समझेंगे शरीर में मैगनीशिम की कमी होने के कारण और उनके लक्षन कुछ खास वज़ों से शरीर में मैगनीशिम की कमी का खत्रा बढ़ जाता है उन में से एक है गलत खुराथ और संसाधित खानों को खाना बाकी वज़य है जादा शराब पीना, चाए और कॉफी भी अगर शरीर मेगनीशिम को ना सोखे तो इससे भी कमी हो जाती है गरबावस्ता में मैगनीशिम की जरूरत बढ़ जाती है अगर जरूरत पूरी ना हो तो शरीर में कमी हो जाती है मैगनीशियम की कमी के लक्षन है भूक ना लगना, कमजोरी, सरदर्ध होना, माईग्रिन और मास पेशियों में एंधन अगर कमी जादा हो तो दिल की धड़कन असमाने हो जाती है मैगनीशियम के कम होने पर कैल्शियम और पोटैशियम भी कम हो सकते हैं मैगनीशियम की कमी से दूसरे प्रकार का मदू में होने का खत्रा बढ़ जाता है और उच्च रक्तचाप होने का भी ओस्टियोपोरोसिस का खत्रा और दिल की बिमारी का खत्रा भी बढ़ जाता है ओस्टियोपोरोसिस में हड़ी कमजोर हो जाती है हड़ियां नाजुक हो जाती हैं और उनके तूटने का खत्रा भी बढ़ जाता है ओस्टियोपोरोसिस के बाकी लक्षन है शरीर का जुकना, लंबाई कम हो जाना और पीठ दर्द मैगनीशिम से भरपूर खाना खाने से इसकी कमी से बच सकते हैं फलियां, दाने, बीज, पत्तेदार सब्जियां और अनाज मैगनीशिम से भरपूर होते हैं चलिए इन सब खानों में मौजूद पोशक कत्व देखते हैं 30 ग्राम फलियों में 64 मिलीग्राम मैगनीशिम होता है बीजों के दो बड़े चम्मच में 123 मिलीग्राम मैगनीशिम होता है 100 ग्राम पत्तेदार सब्जियों में होता है करीब 194 मिलीग्राम मैगनीशिम 20 ग्राम दानों में 61 मिलीग्राम मैगनीशिम होता है और 30 ग्राम अनाज में 81 मिलीग्राम मैगनीशिम होता है हालांकि हम खाने में से Magnesium ले सकते हैं पर शरीर का Magnesium सोखना भी बहुत जरूरी होता है खाने में मौझूद Phytate और Oxalate शरीर को Magnesium को सोखने से रोकते हैं फाइबर का भी समान प्रभाव होता है पर फलियों को पकाने से पहले भिगोने से शरीर पोशक तत्वों को ज़ादा सोख पाता है किसी चीज के खमीर उठाने से, अंकुरन करने से, खाना पकाने से और भूनने से भी यही होता है उम्र के हिसाब से Magnesium की खुराख भी अलग-अलग होती है किशोर अवस्था में 360-400 मिलिग्राम मैगनिशिम की ज़रूरत पड़ती है 18-19 साल की गर्बवतियों के लिए 400 मिलिग्राम मैगनिशिम ज़रूरी है 18-19 साल की स्टन पानकराती माओं के लिए 360 मिलिग्राम मैगनिशिम ज़रूरी है उम्र में बड़े लोगों के लिए 310 से 400 मिलिग्राम मैगनिशिम चाहिए होता है गर्ब वतियों के लिए 350 मिलीग्राम और स्तन पानकराती माओं के लिए 310 मिलीग्राम मैगनीशियम सुझाया जाता है मैगनीशियम की बताई गई खुराक पाने के लिए मैगनीशियम से भरपूर खाना खाना चाहिए अब यह टुटारियल यहीं समाप्त होता है IIT Bombay से मैं Bella Tony आपसे विदा लेती हूँ हम से जोडने के लिए धन्यवाद मैगनीशियम से भरपूर शाकाहारी खाना बनाने के तरीकों पर बने स्पोकन टुटारियल में आपका स्वागत है इस टुटारियल में हम सीखेंगे मैगनीशियम के फाइदे मैगनीशियम के शाकाहारी स्रोथ और मैगनीशियम से भरपूर शाकाहारी खाना बनाने के तरीके मैगनीशियम एक खनिच पदार्थ है और हमारे शरीर के लिए यह एक जरूरी पोशक तत्व है यह दूसरे प्रकार के पोशक तत्वों का हिस्सा है जिसके बारे में एक अन्य टुटॉरियल में समझाया गया है इस टुटॉरियल को देखने के लिए कृपया हमारी वेब साइट देखें मैगनीशियम हमारी हड्डियों और दांतों को स्वस्थ रखने के लिए जरूरी होता है मैगनीशिम की जरूरत शरीर में उर्जा बनाए रखने में और DNA संचलेशन के लिए भी होती है मैगनीशिम की महत्वता के बारे में एक अन्य टुटॉरियल में समझाया गया है मैगनिशिम हमें मिलता है फलियों में, दानों में, बीजों में, पत्तेदार सबजियों में और अनाज में मैगनिशिम को खाने में लेना और शरीर का उसको सोखना दोनों जरूरी है खमीर उठाना, भूनना, अंकुरन और खाने को पकाने से शरीर मैगनिशिम को सोख पाता है फलियों को पकाने से पहले भिगोने से भी शरीर मैगनिशिम सोख पाता है अब आईए सबसे पहले सीखते हैं अंकुरित मोठ दाल कटलेट बनाने का तरीका इसे बनाने के लिए हमें चाहिए एक चौथाई कप अंकूरित मोठ दाल, एक कप धो कर कटी हुई पालक, एक बड़ा चमच बेसन, चार से पांच लहसुन की कलिया, एक चमच नीम्बू का रस, एक बड़ा चमच भुने हुए तिल के बीज, और नमक स्वाधन उसार और आपको चाहिए होगा एक चमच लाल मिर्च पाउडर और तीन चमच तेल, आईए अब सीखते हैं पकाने का तरीका, अंकूरन के लिए मोठ दाल को राद भर भिगोए रखें, सुबह इसका पानी निकाल कर इसे एक साफ सूती कपड़े में बांध दें, फिर इसे अंकूर दाल अंकूरित हो जाए तो इसमें लेसुन मिलाकर इसे पीस ले और पेस्ट बना ले, पेस्ट बनाने के लिए आप मिक्सी या सिलबटे का इस्तेमाल कर सकते हैं, तवा गरम करें और तेल के बीजों को हलका सुनेरा होने तक भून ले, अब इने ठंडा होने दे, कटलेट बनाने के लिए अंकूरित दाल का पेस्ट एक कटोरे में ले ले, इसमें भूने हुए तिल के बीज, पालक, बेसन, मसाले, नमक और नीबू का रस डाल दे, फिर सबको अच्छे से मिला ले, अगर पेस्ट सुखा हो तो उसमें एक बड़ा चमच पानी मिला ले, अब इस प पर कटलेट को दोनु तरफ धीरे-धीरे सुनहरा होने तक तल ले, मोठ दाल पालक कटलेट बन कर तयार है, चार कटलेट में लगबग 208 मिलिग्राम मैगनिशियम होता है, अगला हम सीखेंगे सूरज मुखी के बीजों की चटनी, इसके लिए आपको चाहिए दो बड़े चमच सूरज मुखी के बीज, एक हरी मिर्च, चार से पांच लहसुन की कलियां, एक छोटा टमाटर कटा हुआ, नमक स्वाद अनुसार और आधा चमच तेल या घी बनाने का तरीका, मध्यम आग पर सूरज मुखी के बीजों को हलका सुनहरा होने तक भून ले, फिर उसको ठंडा होने दें, अब तवे पर तेल या घी गरम करें, कटे टमाटर को सेंक ले, इसे ठंडा होने के लिए अलग रख दें, अब दोनों को लहसुन, मिर्च, नमक और पानी के साथ पीस कर पेस्ट बना लें, सूरज मुखी के बीजों के चटनी बनकर तैयार है, दो बड़ अंकूरन करने का तरीका इसी टुटोरियल में समझाया गया है, पराठे बनाने के लिए आपको चाहिए, एक चोथाई कप गेहुं का आटा, दो बड़े चम्मच अंकूरित लोबिया, एक बड़ा चम्मच तिल के बीज, एक हरी मिर्च, एक चम्मच जीरा, आधा चम्मच ह अलदी पाउडर और आपको चाहिए होगा नमक स्वाद अनुसार और साथ में दो चम्मच तेल या घी, पहले एक मिक्सी में अंकूरित लोबिया और हरी मिर्च को डाल कर दोनों का एक पेस्ट बना ले, अगर मिक्सी ना हो तो आप सिल्बटे का इस्तिमाल कर सकते हैं, पत इसमें लोबिया का पेस्ट डालें, और अगले दो मिनट तक फिर से भूनें, फिर नमक और हल्दी पाउडर मिलाएं, और अगले पांच मिनट तक पकाएं, अब इसे ठंडा होने के लिए अलग रख दें, पराठे बनाने के लिए एक कटोरे में आटा ले लें, इसमें जर तरफ से बंद कर दें, उपर से थोड़ा सूखा आटा लगाएं, और इसे बेल कर पराठा बना लें, अब तवा गरम करें और पराठे को दोनों तरफ घी या तेल लगाकर सेंक लें, अंकुरित लोबिया का पराठा तैयार है, एक पराठे में लगबग 173 मिलिग्राम मैग एक चोथाई कप अंकुरित चने, एक कप धुली हुई मेथी की पत्या, एक कटा हुआ मध्यमाकार टमाटर और एक कटा हुआ मध्यमाकार प्याज, इसके साथ साथ आपको चाहिए आधा चमच हल्दी पाउडर, आधा चमच लाल मिर्च पाउडर, एक चमच भुने हुए म पाउडर, एक चमच तेल और नमक स्वाद अनुसार बनाने का तरीका, अंकुरित चने को कुकर में दो सीटियां लगवाएं, कुकर में से भाप निकल जाने का इंतजार करें, एक पतीले में तेल गरम करें, इसमें प्यास डालकर हल्का सुनहरा होने तक भून लें, अब ट में मसाले, नमक और अंकुरित चने डालें और अच्छे से मिला लें, फिर इसमें मूंफली का पाउडर डालें, अब ढकन से पतीले को ढकें और पांच से दस मिनट पकाएं, अंकुरित चने की सूखी सबजी तयार है, आधी कटोरी सबजी में से हमें लगबग 141 मिलिग्र सौ ग्राम धुले हुए चौलाई के पत्ते, चार कल्या लहसुन की, एक छोटा प्यास कटा हुआ, दो बड़े चम्मच घिसा हुआ नारियल, दो हरी मिल्च, चुटकी भर हल्दी और नमक स्वाद अनुसार, आपको एक चम्मच तेल भी चाहिए होगा, बनाने का तरीका प अब इसमें चौलाई के पत्ते डालें और इन्हें अच्छे से मिला लें, फिर इसे ढख कर पांच से साथ मिनट तक पकाते रहें, इसमें नमक और हल्दी डालकर एक मिनट तक और पकाएं, फिर नारियल मिलाकर अगले पांच मिनट तक और पकने दें, चौलाई के पत्तों की सूखी सबजी बन कर तैयार है आधी कटोरी सूखी सबजी में से हमें लगबग 209 मिलिग्राम मैगनीशम मिलता है अच्छे स्वास्त के लिए अपने रोज के खाने में मैगनीशम से भरपूर आहार जरूर शामिल करें इसके साथ ही ये टुटोरियल समाप्त होता है यह स्क मासाहरी खानों पर बने स्पोकन टुटोरियल में आपका स्वागत है इस टुटोरियल में हम सीखेंगे मैगनेशियम के खाद्यस्त्रोत मैगनेशियम से भरपूर मासाहरी खाना बनाना मैगनेशियम मास पेशियों को आराम देने के लिए आवशक खनीजों में से एक है मजबूत हड़ियों और दातों के लिए भी मैगनेशियम की आवशकता होती है हमें मैगनेशियम की आवशकता उर्जा उतपादन और डीने संसलेशन के लिए भी होती है मैगनेशियम के स्त्रोथ लोबिया, राजमा और चना जैसी पलिया है मेवे जैसे बादाम, काजू भी अच्छे स्त्रोथ है सुरज मुखी के बीज और तिल इसके अन्य उधारण है बाजरा, रागी और जवार में भी मैगनेशियम होता है मानसाहरे खाना मैगनेशियम का अच्छा स्त्रोथ नहीं है इसलिए मैं उन्हें मैगनेशियम से भरपूर प्राकृतिक खाद्य सामगरी से सम्रुध्ध बनाऊंगी ऐसा करने से मानसाहरे लोगों को इस खाने के माध्यम से मैगनेशियम प्राप्त करने में मदद होगी चोलाई के धुले पत्ते देड बड़ा चमच ताजा कद्दूकस किया नारियल पाच लहसुन की कलिया दो सूखी लाल मिर्च आधा चोटा चमच जीरा स्वाद अनुसाल नमक आपको यह भी चाहिए आधा चोटा चमच हल्दी पावडर आधा चोटा चमच मिर्च पावडर एक बारीक कटा प्याज एक बारीक कटा टमाटर दो चोटा चमच तेल एक चोटा चमच निम्बु का रस बनाने का तरीका चिकन को धोए और साफ करे चिकन को निम्बु का रस लगा कर 20 मिनट तक अलक रख दे पैन में तेल गर्म करे, जीरा, अद्रक और सुखी लाल मिर्च डाले दो मिनट तक भूने इसमें कटा हुआ प्याज डाले और हलका सुनहरा होने तक भूने टमाटर डाले और उनके मुलायम होने तक पकाए निम्बु का रस लगा हुआ चिकन डाले और अच्छे से मिलाए इसे धक्कन से धके और 6-8 मिनट तक पकाए मसाले और चोलाई के पत्ते डाले धक्कन रखे और चिकन पकने तक पकाए अंत में ताजा कद्दुकस किया हुआ नारियल डाले और 5 मिनट तक पकाए सुखा चीकन तयार है इसमें लगभग 133 मिलीग्राम मैगनेशियम होता है दूसरा है भाप में पके अंडे की सुखी सबजी इसको बनाने के लिए आपको चाहिए दो अंडे 50 ग्राम मेथी के धुले पत्ते देड बड़ा चमच तील पावडर एक बारी कटा प्याज एक छोटा चमच लाल मिर्च पावडर आधा छोटा चमच हल्दी पावडर दो छोटा चमच तेल स्वाद अनुसार नमक बनाने का तरीका पैन में तेल गरम करे और तील चटकने तक भुने उन्हें थंडा होने दे फिर उनका पावडर बनाए उन्हें एक कटोरे में तोड ले और उन्हें फेट ले नमक और लाल मिर्च पावडर डाले अच्छे से मिलाए अलग कटोरे पर तेल लगाए और अन्डे के मिश्रन को इसमें डाले इस मिश्रन को स्टीमर में 6-7 मिनट तक पकाएं भाप में पकने के बाद इसे ठंडा होने दे भाप में पके अंडों को निकाले और उनके टुकडे करे सबजी बनाने के लिए पैन में तेल गर्म करे प्याज डाले और सुनरा भूरा होने तक भूने इसमें मेथी के पत्ते, मसाले और तील का पावडर डाले और अच्छे से मिलाएं इसे 2 मिनट तक भूने अंडे के टुकडों को पैन में डाले इसे धककन से धके और 2-3 मिनट तक पकाएं भाप में पके अंडे की सुखी सबजी तयार है इस सबजी के कटोरे में लगभग 120 मिलिग्राम मैगनेशियम होता है अगला है सुरज मुखी के बीजों की तरी में मचली इसे बनाने के लिए आपको चाहिए बांगडा मचली के दो टुकडे यदि बांगडा उपलब्ध ना हो तो आप बोंबिल का उप्योग कर सकते है अन्य आवशक सामगरी है दो बड़े चमच सुरज मुखी के बीच एक छोटा टमाटर कटा हुआ एक छोटा प्यास कटा हुआ एक छोटा चमच जीरा आपको इनकी भी आवशक्ता होगी चार से पाच लहसुन की कली आधा छोटा चमच काली मिर्च आधा छोटा चमच धनिया के पत्ते स्वाद अनुसान नमक एक छोटा चमच मिर्च पावडर आधा छोटा चमच हल्दी पावडर दो छोटा चमच तेल बनाने का तरीका, सुरज मुखी के बीजों को एक से दो घंटे तक भिगोए और फिर उने चान ले, थोड़ा सा नमक मचली पर लगाए, 15 से 20 मिनट तक इसे अलग रखे, पैन में जीरा और काली मिर्च सूखा भूने, उन्हें ठंडा होने दे, सुरज मुखी, जीरा और काली मिर्च को मिलाए, थोड़ा सा पानी मिलाए और मुलायम पेस्ट बनाने के लिए उन्हें पीसे, इसका उप्योग हम बाद में करेंगे, पैन में तेल डाले, प्याज, लहसुन डाले, हलका सुनेरा होने तक इन्हें भूने, तमाटर डाले और मुलायम होने तक इसे पकाए, इसमें मसाले और तयार पेस्ट डाले, थोड़ा पानी डाले और इसे पाच मिनट तक पकाए, इसमें मचली डाले और मिलाए, पैन को ढखे और दस मिनट तक पकने दे, अंत में धनिया के पत्ते डाले, सुरज मुखी के बीजों की तरी में मचली तयार है, इस करी के एक कट तोरे में लगभग 168 मिलीग्राम मैगनिशियम होता है। अगला है लोविया और जिंगा की सूखी सबजी। इसे बनाने के लिए आपको चाहिए दो बड़े चमच अंकुरित लोविया, 50 ग्राम जिंगा, एक मध्यम कटा टमाटर, एक छोटा बारीक कटा प्याज, 4-5 लहसुन की कली, एक छोटा चमच धनिया के पत्ते, आपको यह भी चाहिए, एक छोटा चमच लाल मिर्च पावडर, आधा छोटा चमच हल्दी पावडर, स्वाद अनुसाल नमक, एक छोटा चमच तेल, एक छोटा चमच निम्बू का रस, बनाने का तरीका, अंकुरन के लिए लोबिया को रात भर भीगो कर रखे, सुभा इसे चाने और साफ मलमल के कपड़े में बांध दे, अंकुरित होने के लिए इसे दो दिन तक गर्म जगह पर रखे, अंकुरित होने पर इसे बाद में उप्योग के लिए अलग रखे, अब हम सबजी बनाएंगे, इसे बनाने के लिए पहले जिंगे साफ करे और धोए, जिंगे की पीट पर चीरा मारे, इसे काला धागा निकाले, यदि हो तो इस काले धागे को दूसरी तरब से भी निकालना होगा, निम्बू का रज जिंगे पर लगा कर बीस मिनट तक अलग रखे, अब पैन में तेल गर्म करे, प्याज लहसुन डाले और हलका सुनेरा होने तक भुने, टमाटल डाले और मुलायम होने तक पकाए, इसमें मसाले, अंकुरित लोबिया और निम्बू लगा जिंगा डाले, अच्छे से मिलाए, थोड़ा पानी डाले और पांच से आठ मिनट तक जिंगे को पकाने के लिए पैन को धक दे, जिंगे के पकने के बाद धनिया के पत्ते डाले और इसे मिलाए, लोबिया और जिंगे की सुखी सबजी तयार है, इस करी के एक कटोरे में लगभग 119 मिलिग्राम मैगनेशियम होता है, अच्छे स्वास्त के लिए मैगनेशियम को अपने रोज के भोजन में शामिल करना महत्वपूर्ण है, यही सभी खाना प्रोटीन, फोलेट, फाइबर और ओमेगा तीन फेटी एसीर से भरपूर होते है, वेजिंक, आइरन, कोलीन और विटामिन B12 से भी भरपूर होते है, अब यह ट्यूटोरियल यही समाप्थ होता है, यह स्क्रेप्ट विकास सेम्वाल द्वारा अनुवादित है, हमसे जुढने के लिए धन्यवाद, प्यादित है, हाँ बा railway साउτάच ठाव grief होते है, हमसे जुढने के लिए प adapter विए एन्यवाद। थान है, यह स्क्रेव कर ग isन्यवाद। यह बद्ट्दोरी मा एन्यवाद कोई खाए्राव चान से भाहँ र Corrado, सब YOU अह स्क्रेण जूआत मेंगा से गry असे जिए प्रपू